हम हैं देश के एकमात्र ग्रामीण नारीवादी न्यूज़ चैनल। हमारा समर्थन करें, यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब करें, खबरें लाइक करें और वेबसाइट पर सदस्य बनें।
गन्ना किसानों की मुख्य फसलें होती है, इसी पे किसानों की सारी उम्मीदें टिकी रहती है। उनके साल भर के खर्चे, घर में किसी की शादी या बच्चों की पढ़ाई सब इसी से होती है। अगर ऐसे में उनके फसलों को कुछ हो जाए तो किसान सोच में पड़ जाते हैं। इस समय किसानों के खेत में सूखा रोग, गन्ने के खेत में सूखा रोग लग रहा है, जिससे गन्ने की फसल पूरी की पूरी सूखती चली जा रही है। दवा डालने पे भी कोई फ़ायदा नहीं आ रहा। आइए जानते हैं किसानों से ये रोग क्या है और कैसे लगता है। क्या उम्मीदें रहती है आप लोगों को, क्योंकि ये गन्ने की फसल आप लोगों की मुख्य फसलें होती है?
अरे उत्तर प्रदेश गन्ना का प्रमुख देश है। किसानों का पूरा भरोसा कृषि पर ही रहता है। कृषि से उनका परिवार और आर्थिक व्यवस्था लगभग लगभग उसी से सुधारी जाती है। 5,000, 7,000, 8,000 के ऊपर ही लागत लग जाती है।
तो आपके हर खेतों में लगा ये गन्ना?
हाँ, लगभग लगभग जितने भी बुआरी गन्ना है लगभग लगभग सब में लगा है।
तो ये जो सूखा रोग है, मतलब जो भी रोग है, ये अगर गन्ने से स्टार्ट हो जाता है तो पूरा गन्ना खराब कर देता है कि मतलब उसी
हाँ, पूरा गन्ना, पूरा गन्ना। जैसे बीघे में अगर लग गई तो वो 20 कुंटल गन्ना बाद में मिलती है बस। जहाँ 70-80 कुंटल 100-100 कुंटल निकलनी थी वहाँ 20 ही कुंटल मिलती है।
तो काफ़ी नुकसान होता है आप लोगों को, काफ़ी हानि होता है।
बहुत ज़्यादा।
ये रोग कैसे लगी, मतलब कब लगी, कितने महीने हुआ इसको?
और शुरू तो हुआ था दुइये चार गन्ना मा और साहेब पता नहीं ला कि बीच से लाग और खेत भर में फैल गए। तब यहाँ आए दूसरा काम होता रहा, धान की बैठवारी रही कटिया
आपने दवा डाला?
तो मनई लगा के डारा साहेब।
कब डाले थे, कितने दिन हो गए?
अरे एक हफ्ता हो गया साहब।
कितने का दवा लाए थे, कौन सा दवा था?
1,500 की दवा लाए, 500।
अच्छा, एक बीघे खेत में आपने कितना लागत लगाया होगा गन्ने की फसल में?
अरे 10,000 तो लाग चुकी साहेब, लेकिन कुछ फायदा नहीं हम पाई पाई अब कोनो आशा नहीं ना।
लागत लगाए होंगी आप लोग एक बीघे में?
अरे एमे तो 10,000 लागत लगाई, 5,000 जोताई, बिया, खाद, गोड़ाई फड़ाई सब कुछ। फायदा को नाई ना, बढ़ते जात बा, घटत नाई ना।
ये रोग तो आपके ही खेत में लगा है कि सारे लोग सबके खेत में लग गया?
सबके सबके।
तो जो दवा आप लोग डाली हैं उसका कोई फ़ायदा इस पे हो रहा है कि नहीं?
कुछ नहीं फायदा हुआ, बढ़ते जात बा, कोनो घटत नाई ना।
ये red rot of sugar cane यानी लाल सड़न रोग होता है और ये तो पहली बात लग जाने के बाद ला इलाज बीमारी है। गन्ने की बुआई करते समय बीज शोधन एवं भूमि शोधन दोनों करना आवश्यक है। गन्ने की बुआई कर रहे हैं तो एक हफ्ते पहले यहाँ पे ट्राइकोडर्मा मिलता है, वो ले जाके वो अपने पहले एक हफ्ते पहले गोबर की खाद में मिला के रखें। 1 किलो ट्राइकोडर्मा में 250 ग्राम गुड़ का घोल बना के उसमें मिक्स करें। एक हफ्ते तक वो रखे रहें। सुबह शाम जो है पानी का छींटा लगाएं ताकि वो एक हफ्ते में जो उसके फंगस हैं वो एक्टिव हो जाएंगे। थायोफिनाइट जो है ये कम से कम 70% का आता है या कार्बेंडाजिम 50% का। इसका डोज जो है ये 1 किलो प्रति हेक्टेयर होता है और ये 7 से 10 दिन के अंतराल पे डालते रहें तो हो सकता है कुछ कंट्रोल हो सकते हैं इसमें। अब यहाँ पे तो अभी कोई वैसी दवा आई नहीं है गन्ने के लिए स्पेशली, चूँकि हमारे पास जो किसान अभी तक आए हैं, अब इसका हम यहाँ हमारे पास जब उपलब्ध नहीं है तो पता करके वो गन्ना विभाग की तरफ से जो हर ब्लॉकों में दवाइयाँ उपलब्ध होती हैं उनको हम भेजे। यहाँ चौराहे पे कोई दुकान है तो उनके यहाँ भेजे थे ये थायोफिनाइट जो है ये दवा वो लिए और फिर वो जाके डाले भी है। अभी उसका रिस्पांस खेत में मिला दें, उसके बाद जुताई करें, अपना बुआई करें वो, और फिर उसके बाद उसी ट्राइकोडर्मा से ही वो बीज शोधन का भी काम करें। तो ये रहा इसके लिए। अगर रोग लग गया है तो उसमें फिलहाल ये लाइलाज यानी कैंसर की तरह बीमारी फैल रहा है, तो इसमें कोई दवा वैसे कारगर नहीं है, लेकिन काम कर सकती है अगर वो डालें। हो सकता है अगर शुरुआती कंडीशन में होगा तो कंट्रोल भी कर सकता है, अगर ज़्यादा लग गया है तो फिर वो कंट्रोल होना मुश्किल है।
khabar lahariya, आपकी खबर आपकी भाषा।